15 सितंबर और 16 सितंबर का दिन सिंह राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है? जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 15 और 16 सितंबर के सिंह राशिफल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए इन दो दिनों में किस तरह के बदलाव होने हैं, इन दो दिनों में कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, क्या योग बनने वाले हैं, नक्षत्र क्या होंगे, ग्रहों की स्थिति किस तरह से आपके जीवन को प्रभावित करेगी, जानेंगे आपके जीवन से जुड़े हर एक क्षेत्र के बारे में। फिर वो आपकी शिक्षा हो, आपका स्वास्थ्य हो, प्रेम हो, करियर, नौकरी, दुकान, वित्तीय स्थिति, हर एक चीज़। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ, क्योंकि यहाँ आपको अपनी राशि से जुड़ी हर एक जानकारी मिलती है समय पर या समय से पहले। तो सबसे पहले इन दो दिनों के तिथि नक्षत्र की बात कर लेते हैं। अभी जो 15 सितंबर का दिन है ये शुक्रवार का दिन है और अमावस्या तिथि रहेगी सुबह 7 बजे तक। उसके बाद लगेगी शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र पूरा दिन रहेगा। शुभ नाम का योग है जो जिसकी स्वामी माँ लक्ष्मी होती हैं, उसके साथ दिन की शुरुआत होगी और उसके बाद बनेगा शुक्ल नाम का योग जिसके स्वामी पार्वती होते हैं। चंद्रमा यहाँ सिंह राशि में सुबह 11:30 तक है, उसके बाद चंद्रमा आ जाएंगे कन्या राशि में आपके दूसरे भाव में, जो कि आपके धन और वाणी का भाव है। अब वहाँ मंगल पहले से मौजूद हैं। मंगल के साथ चंद्र की युति से लक्ष्मी नारायण योग का निर्माण होगा, जो एक बहुत ही उत्तम योग आपके लिए धन के भाव में बनने वाला है। अब सूर्य तो है ही आपके लगन में विराजमान है, बुध भी वहाँ बैठे हुए हैं तो बुधादित्य राजयोग भी है और सूर्य का नक्षत्र जो है वो है उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में सूर्य विराजमान है। इसके अलावा यहाँ रवि योग भी बना हुआ है। अब बात करेंगे 16 सितंबर के बारे में, जो कि है शनिवार का दिन और शुक्ल पक्ष की द्वितीय यहाँ तिथि रहेगी। हस्त नक्षत्र रहेगा जिसके स्वामी सूर्यदेव खुद होते हैं। योग जो है शुक्ल नाम के योग के साथ दिन की शुरुआत होगी, लेकिन उसके बाद ब्रह्म नाम का योग बनेगा जो बेहद शुभ योगों की श्रेणी में आता है। चंद्रमा कन्या राशि में ही विराजमान है, आपके दूसरे भाव में धन के भाव में लक्ष्मी नारायण योग बना रहे हैं और सूर्य सिंह राशि उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में है। इसके अलावा इस दिन बुध का भी परिवर्तन है। बुध जो आपके लगन में विराजमान है सिंह राशि में, वो आज मार्गी हो जाएंगे और मार्गी होकर बहुत अच्छे रिजल्ट सिंह राशि के जातकों को देंगे, क्योंकि यहाँ बुध का मार्गी होना एक तो बुधादित्य राजयोग को मजबूत करेगा आपकी लगन में, जिसका प्रभाव बहुत अधिक देखने को मिलेगा। और दूसरे भाव में लक्ष्मी नारायण योग बना हुआ है तो उसका भी प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। चलिए, तो ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इसी के आधार पर चलिए जानते हैं दो दिन आपके लिए कैसे हैं। पहले बात करेंगे 15 सितंबर के बारे में।
इस दिन अगर आप देखें तो चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से आपके लिए मैनेज होने वाली हैं एक के बाद एक। जैसे धन, आपका जो स्वास्थ्य है वो बहुत अच्छा रहेगा। कुछ भी आपको दिक्कत थी स्वास्थ्य संबंधी तो वो आपकी आज बहुत राहत देगी और स्वास्थ्य अच्छा है, एनर्जेटिक आप रहेंगे। आज आप अपनी हिम्मत और अपनी मजबूती दिखाएंगे। किसी भी तरह की परिस्थिति आपके सामने क्यों ना हो, आप उसका सामना करेंगे और उससे बाहर भी निकलेंगे। यहाँ तक कि जो धन संपत्ति के मामले हैं वहाँ भी आपके लिए आज बहुत अच्छी पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलेगा। हर एक चीज़ से सकारात्मक रवैया रहेगा जिसके माध्यम से आप हर एक चीज़ में आगे निकल सकते हैं। धर्म कर्म में भी आज आपका मन बहुत अच्छे तरीके से लगने वाला है, जिससे आपको मानसिक शांति मिलेगी और वक्त पर आपकी मदद जो है वो कोई ना कोई करता हुआ दिखेगा जब भी आपको मदद की आवश्यकता होगी। बात अगर आपके परिवार की आती है तो आज आपके परिवार के जातक आपके ऊपर गर्व कर सकते हैं। कोई ऐसी वजह आज आप उनको मिलेगी जिनकी वजह से उनको आप पर गर्व होगा, जो उन्हें प्रेरित करेगा। प्रेम जीवन के मामले में भी आज का दिन एकदम ताजगी लेकर आया है। आज के दिन आपको कोई भी काम करने के लिए कोई खास दिक्कत नहीं आने वाली है। आप अपने हर एक काम को अच्छे तरीके से कर पाएंगे और एक विजेता की तरह उभरेंगे। इस राशि के जातकों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। जो घर पर है आज वो अपने घर के कामों को निपटाने का कार्य करेंगे और आज आप अपने जीवन साथी के ऊपर भी अच्छा खासा ध्यान देंगे। तो प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन दोनों ही बहुत लाजवाब आज आपके लिए रहेंगे। मैं कह सकती हूँ आज के दिन 85% चीज़ें आपके हिसाब से चलने वाली हैं। आपका करियर हो, आपका परिवार हो, आसपास के लोगों के लिए आज आप भाग्यशाली साबित होंगे। आपके लगन में जो बुधादित्य राजयोग है, आपके द्वितीय भाव में धन के भाव में जो लक्ष्मी नारायण योग है, उनका प्रभाव आज आपको किसी न किसी रूप में लाभ दिलाकर रहेगा। आज आपके काम की बहुत सराहना होगी। पैसों को लेकर थोड़ी सावधानी ज़रूर बरतें। किसी भी नए प्रकार के काम को आप कर रहे हैं या किसी नए व्यक्ति से मिलते हैं तो पैसों का लेन देन बस सावधानी से करना है। शेयर मार्केट से जुड़े हैं तो भी थोड़ी सी सावधानी बरतनी है, क्योंकि अगर आप बिना सोचे समझे किसी के कहने पर अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो वहाँ हानि होने के संकेत भी हो सकते हैं। तो वहाँ बस आपको थोड़ी सावधानी बरतनी है। बाकी आज के लिए शुभ रंग आपके लिए नीला रंग रहेगा। नीले रंग का कुछ ना कुछ ज़रूर पहने जो आपके सौभाग्य को आकर्षित करने वाला है। और दोपहर दो बजे से चार बजे के बीच का समय आपके लिए बहुत लकी रहने वाला है। इस समय का उपयोग आप कर सकते हैं। अब 16 सितंबर की बात करेंगे। 16 सितंबर बुध आपके लगन में है, मार्गी हो चुके हैं, अपनी पूर्ण पावर में आ चुके हैं। तो बुधादित्य राजयोग का प्रभाव भी आपके ऊपर ज़्यादा देखने को मिलेगा। साथ ही द्वितीय भाव में जो लक्ष्मी नारायण योग बना है उसका भी प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। आप अपनी नौकरी में बदलाव महसूस कर सकते हैं। आपके लिए कुछ एक्स्ट्रा काम आपको दिए जा सकते हैं। आपको शांति भी मिलेगी। काम का प्रेशर बेशक ज़्यादा रह सकता है, लेकिन उसमें आपको आगे बढ़ने के चांसेस ज़्यादा मिलेंगे।
और आपका जो रवैया है वो सकारात्मक रहेगा, शांति से आप काम कर पाएंगे। आपको अपनी आंतरिक प्रतिभा को दिखाने का ये सही मौका है जिसमें आप सफलता प्राप्त कर सकते हैं। अपने कार्य कार्यालय में आप खुद को प्रभावी बना सकते हैं और अपने कामकाजी लोगों में ऐसे लोगों से दूरी बनाकर रखें जो विघ्न डालते हैं बात बात पर, जो विघ्न डालने की हर तरह से कोशिश करते हैं। आज आपको अपने काम के क्षेत्र में लाभ के संकेत बहुत अच्छे दिखेंगे। अगर आप कोई चैरिटेबल संस्था चलाते हैं तो इस तरह का काम करने के बारे में या सोच रहे हैं तो वो आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा। इससे आपकी आर्थिक स्थिति भी अच्छी रहेगी, मन को शांति भी मिलेगी। कोई दान पुण्य का काम आज आप ज़रूर कर सकते हैं। इससे आपके मन को शांति होगी और उसका कहीं ना कहीं आपको उसका जो बेनिफिट है ना वो आगे ज़रूर देखने को मिलता है। आपके पैसे से जुड़ी हुई जो चीज़ें हैं वो अच्छी रहेंगी। आज आप बेहद खुशी के साथ काम भी करेंगे और एक हर हर एक चीज़ पर आप अपना फोकस भी कर पाएंगे। प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन और वैवाहिक जीवन की बात करें तो आपकी हर एक कोशिश काम करेगी। आज आपको अपनों का भरपूर साथ मिलेगा। किसी भी तरह की कठिन दौर क्यों ना हो, वहाँ से आप बाहर निकलेंगे, अपने आप अपने अपनों का भरपूर सहयोग देंगे भी और सहयोग मिलेगा भी। इसके अलावा हर एक व्यक्ति के लिए आप हमेशा तैयार हैं, किसी भी तरह के आप मदद के लिए हमेशा तैयार हैं तो वो भी अच्छा है। और यहाँ प्रथम भाव में जो आपके लगन में बुध मार्गी हुए हैं वो व्यापारियों के लिए बेहद शुभ होने वाले हैं और साथ में वो आपकी शिक्षा के लिए जो स्टूडेंट हैं उनके लिए बहुत अच्छे होने वाले हैं। जो हायर एजुकेशन से जुड़े हैं उनके लिए कुछ नया करने का मौका उनको दे सकते हैं बुध। और साथ ही जो लेखक हैं या फिर कुछ आप आ, आप बैंक से जुड़ा हुआ कोई अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो उनके लिए भी अच्छी यहाँ कोशिशें हैं कि आप अगर जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो वहाँ आपको पॉजिटिव रिस्पॉन्स देखने को मिल सकते हैं। कुछ लोगों का सपोर्ट आपको मिल सकता है जो आगे बढ़ने में आपकी मदद करेगा। तो कुल मिलाकर दोनों दिन बहुत अच्छे हैं। इन दोनों दिनों को अच्छे से एंजॉय करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।